हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल टी फोर Technical में और मेरा नाम है खादिर। और आज हम सीखने वाले हैं corel draw में हार्ट बनाना। देखिए ये जैसा मैंने हार्ट आपके सामने दिखा रहा हूँ मैं ये बना रखा है, वैसा ही आज हम बनाना इसको सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप इस आ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप ये हार्ट जैसे मैंने हैप्पी बर्थडे लिख रखा है, आप कुछ और भी लिख सकते हैं और किसी को इसको भेज भी सकते हैं, ठीक है, उसका नाम लिखकर। तो सबसे पहले हम इसको बनाना सीखेंगे। चलिए चालू करते हैं। मैं साइड में कर देता हूँ इसको। उसके बाद सिंपल आपको शेप्स में जाना है यहाँ पर और बेसिक शेप सेलेक्ट करना है यहाँ से बेसिक शेप। उसके बाद यहाँ से आपको हार्ट सेलेक्ट करना है ये वाला, और मैं यहाँ पर इसको ड्रॉ कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ड्रॉ करने के बाद मुझे सिंपल इसके अंदर रेड कलर ले लेना है और यहाँ से मैं एक सर्कल लूँगा, इलिप्सिकल टूल बोलते हैं जिसको, और सिंपल सर्कल को मैं यहाँ ड्रॉ करूँगा। ठीक है दोस्तों, और हल्का छोटा कर लेता हूँ। उसके बाद मुझे सिंपल इन दोनों को सिलेक्ट करना है और यहाँ से पिक टूल ले लेना है। दोनों को सिलेक्ट करना है, पहले सर्कल को उसके बाद हार्ट को, दोनों को सिलेक्ट करके यहाँ पर आता है बैक माइनस फ्रंट। इससे क्या होगा, जो आपका फ्रंट में शेप्स है वो बैक माइनस कर देगा किसको, बैक वाले फ्रंट बैक वाले शेप्स को। जैसे क्लिक करूँगा आप देख सकते हैं यहाँ पर कट चुका है हार्ट। और अब मैं इसको जो इसमें थोड़ी खामी रह गई है उसको दूर करूँगा, शेप टूल लूँगा और इस वाले पार्ट्स को राइट क्लिक करके मैं डिलीट कर दूँगा। और यहाँ क्लिक करूँगा, आप देख सकते हैं थोड़ी टेढ़ी आ रही है, इसको सीधी कर लेता हूँ पॉइंट को। और अब दिखाता हूँ आपको, ये कुछ इस तरीके का हो गया है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सिंपल आपको कुछ नहीं करना है इसमें। अब मैं इसके अंदर जो है कंट्रोल डी करके इसको डुप्लीकेट करूँगा, कंट्रोल डी करके। ठीक है, ये डुप्लीकेट कर लेता हूँ, इसे मैं साइड में रख लेता हूँ, थोड़ा सा पहले छोटा कर लेता हूँ और मैं यहाँ इसको सेट कर देता हूँ। उसके बाद शेप टूल लूँगा और इसको सीध में ले लूँगा, बिल्कुल ऐसे ही ऊपर वाले को, और सिंपल इसको भी थोड़ा सा नीचे ले लूँगा। उसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे सिंपल आ अब जो है मुझे पिक टूल सेलेक्ट करना है और जो पीछे वाला हार्ट था उसको सिलेक्ट करना है। तो मैंने पीछे वाला हार्ट जो है वो सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद सिंपल यहाँ पर आता है एक फाउंट इंटरेक्टिव फिल टूल, जिसकी शॉर्ट की है जी। तो आप यहाँ क्लिक करेंगे इंटरेक्टिव फिल टूल पे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको लेता हूँ, देख सकते हैं मैंने जैसे ही लिया यहाँ पर ये आ चुका है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर रेड कलर को पकड़ना है, उठा के लाना है और यहाँ पर क्लिक कर देना है। ठीक है, उसके बाद इसके अंदर मुझे वाइट कलर की जगह रेड ले लेना है और बीच में जो है मुझे हल्का सा वाइट ले लेना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देख सकते हैं आप मैंने इसके अंदर डाल दिया है वाइट कलर हल्का सा, और ये रेड कलर मैं नीचे कर लेता हूँ थोड़ा।
हल्का सा। अब अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं जितना चाहें। मैं हल्का इसको यहाँ कर देता हूँ और एक रेड कलर का और पॉइंट यहाँ पर बीच में उठा के इसके रख देता हूँ, ठीक है। और एक और पॉइंट रख देता हूँ यहाँ। मैं अपने हिसाब से इसे डिज़ाइन कर रहा हूँ। वाइट कलर ले लेता हूँ इसमें हल्का सा, यहाँ जो है इसको नीचे करूँगा, यहाँ पर रेड कलर ले लूँगा, फिर यहाँ वाइट ले लूँगा। आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार बन चुका है ये। और उसके बाद मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इसकी ओपेसिटी आती है, थोड़ी कम कर लेता हूँ और फिर बाहर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, पिक टूल सेलेक्ट करना है, दोनों को सेलेक्ट करना है और यहाँ से राइट क्लिक करके इसकी आउटलाइन हटा देनी है, या फिर यहाँ से भी आप नन कर सकते हो। जैसे ही नन करूँगा देख सकते हैं ये बन चुका है और इसके चारों तरफ मैंने जो आउटलाइन थी वो हटा दी है। उसके बाद सिंपल मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और कंट्रोल डी करूँगा। कंट्रोल डी करने के बाद आ, मैं इसको ग्रुप कर लेता हूँ कंट्रोल जी से, वैसे ही मैं इसको कर लेता हूँ कंट्रोल जी से। उसके बाद इसको सिलेक्ट करता हूँ छोटे वाले को और उठा के थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, ठीक है, और नीचे लेता हूँ। उसके बाद क्लिक करूँगा इस पर डबल और यहाँ पर इसको थोड़ा इस पॉइंट को उठा के नीचे लाऊंगा और इसको थोड़ा टेढ़ा कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। और इसकी जो आउटलाइन है मैं वाइट कर लूँगा यहाँ पर राइट क्लिक करके, देख सकते हैं वाइट हो चुकी है आउटलाइन। उसके बाद जैसे ये हैप्पी बर्थडे लिखा है तो ये कैसे लिखेंगे, मैं सिंपल पेन टूल लूँगा और एक लाइन ड्रॉ करूँगा यहाँ से लेकर यहाँ तक और इसको डबल क्लिक करके लाइन को यहीं ख़त्म कर दूँगा। उसके बाद सिंपल टेक्स्ट टूल लेना है मुझे और यहाँ लिखना है, जैसे इस लाइन के ऊपर मुझे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं मैं लिख क्लिक कर चुका हूँ, यहाँ लिखूँगा है हैप्पी। ये थोड़ा उल्टा आ रहा है, दोबारा क्लिक करना पड़ेगा मुझको। टेक्स्ट टूल लिया, दोबारा लाइन लेनी पड़ेगी और इस तरीके से इसको लाइन को लिया, फिर वापस डबल क्लिक करा, टेक्स्ट टूल लिया और यहाँ लिखता हूँ एच कैपिटल में हैप्पी बर्थडे। आप कुछ भी लिख सकते हैं। सेलेक्ट करूँगा इसको, यहाँ से मैं अपना फॉन्ट ले लेता हूँ जो कि है आर्ट ब्रेवरी, और उसके बाद इसको थोड़ा बड़ा करना है तो मैं यहाँ से इसको बड़ा कर सकता हूँ थोड़ा सा, इधर से भी।
ठीक है दोस्तों, उसके बाद मैं इसके अंदर कलर डालूंगा। तो कलर डालने के लिए मैं वही इंटरेक्टिव फिल का इस्तेमाल करूंगा और इस पर क्लिक करूंगा और वाइट कलर के अंदर मैं ले लूँगा रेड और यहाँ पर बीच में ले लूँगा येलो और लास्ट में ले लूँगा ब्लैक की जगह रेड। हल्का सा इसको पीछे करूँगा। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये हो चुका है। मैं इसको ऐसे टेढ़ा कर दूँगा, ये देखिए, हल्का हल्का दोनों तरफ से छोटा कर दूंगा। आप जैसे मर्जी चाहें वैसे इसको बना सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद पिक टूल लूँगा और सॉरी पिक टूल लेने के बाद इसको थोड़ा इधर खींचूंगा, जैसे मैंने खींचा, और यहाँ से जो ये लाइन आ रही है इसको डिलीट करना है तो शेप टूल लेना पड़ेगा मुझे। यहाँ लाइन पे जैसे ही क्लिक करा, यहाँ से राइट क्लिक करके इसे डिलीट मार दूंगा। उसके बाद सिंपल इसको मैं फिर से पीछे कर लेता हूँ हल्का सा। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बन चुका है। ठीक है दोस्तों, मैं इसके अंदर आउटलाइन भी ले लेता हूँ ताकि और अच्छे से आपको दिखाई दे। आप देख सकते हैं इसके अंदर मैं ले रहा हूँ रेड कलर की आउटलाइन, या फिर आप येलो कलर की भी ले सकते हैं या पिंक कलर की ले सकते हैं। तो मैं हल्की सी रेड कलर की ले रहा हूँ और इस आउटलाइन का जो साइज़ है मैं six P T sorry outline का जो साइज़ है मैं यहाँ से इसको कम कर दूँगा। हेयर लाइन कर रखा है, इससे ज़्यादा कम नहीं होगा। ओके करूँगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बन चुका है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना ना भूलें।